जैसे कि हम पढ़ रहे हैं विवी परस एनिमल्स and ov-paris animals की बारे में तो सबसे पहले हमें विवी परस और और वी परस का मिनिंग पता होना चाहिए तो हम इसको एजिली बता सकेंगी कि यह क्या होते हैं तो देखे जो विवी परस है, यह विवी प्लस परस से मिलकर बनाए है, और इसके अपोजिट, जो ओवी परस है, वो ओवी प्लस परस से मिलकर बनाए है, यह बात तो आपको समझ मारे है, कि परस दोनों में common है, तो देखे, परस को मैं मतलब बताता हूं आपको, परस को बेरिंग ठेक है जिसके पास ही होता है बेरिंग राइट में ऑवी मतलब देखें ओवी का मतलब होता है और वी वी मतलब होता है अलाइव तो देखे जो फीमेल होती है या जो बोलता है मदर होती है फीमेल पैरेंट होती है तो वो अगर अलाइव क्या नाम है अलाइव ही बच्चे को जन्म देती है मतलब दो जन्म विच गिव बड़्थ टू यंग वन्स जो पर्थ देते हैं मतलब जो एंब्रियो होता है उनको डेवलाप हो जाता है फ्रॉम विच यंग वन्स हैज्ट लेटर आउं मतलब ऐसे अनिमल जो एग्स को देते हैं एग्स लेकरते हैं और फिसके बाद वो एग्स क्रेक होकर है चोकर उसमें से यंग वन निकलता है उनको बोलते हैं ओवी परस तो आई इसके डिटेल में जाते हैं तो नो वी आर डिस And maneis जो एग्साने केमातमत मतलब अलाईव और परस मतलब बेयार कनने वाला तो जो अलाईव बेयर करता है उसको मोलते है वी परस अनिमल्स तो इस क्डिशन में क्या होता है माली जी यह वीमएपらं नहीं हैं। तो इसमें जो फटिलाईजैशन में आप एम्ब्रिव बनता लेकिन जो oviparous animals होते हैं, वो इसे opposite होते हैं, तो जैसे oviparous animals, तो इसमें oviparous animals, तो इसमें ovी मतला eggs, तो यह जो animals होते हैं, इनका कुछ fertilization होता है body के अंदर, और उसके बाद यह एग के रूप में इसको बाहर निकालते हैं, फिर एग कुछ time बाद, egg hatch होता है, hatch मतलब चटक के तूट जाता है, और उसमें से एक baby निकलता है, तो उस young one निकलता है, और उसको हम बोलते हैं, oviparous animals, जो यह सब करते हैं, तो यह था viparous और oviparous animals के बारे में, तो कौन-कौन से animals हैं, जो viparous animals हैं, उसके बारे मैं यह discuss करते हैं, माली जी, cow है, right, dog है, cat है, और lion है, ठीक, tiger है, tiger है और horse है, तो बहुत सारे, rabbit भी है, rat भी है, elephant हो सकता है, camel है, हम भी है, human है, तो हम सब लोग क्या है, viparous animals, right, अब बात करें, अगर हम, eggs वाले oviparous animals कौन-कौन से हैं, तो यह भी बहुत सारे हैं, ठीक है, lizard इसने के, ostrich है, butterfly है, crow, spare है, तो यह जो animals है, यह crocodile है, यह सब oviparous है, क्यों, क्योंकि यह eggs दे दे हैं, ठीक है, तो यह था अमरे viviparous animals and oviparous animals के बारे में, अब पढ़ते हैं, metamorphosis क्या होता है, उसके बारे में,